हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मुबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं रेल की पटरियों पर पहली निजी रेल गाड़ी तेजस दोडाने के बाद रेलवे अब दूसरी तेजस पटरियों पर उतारने को तयार है रेलवे से मिली जानकारी के मुताबिक एक और प्रावेट ट्रेन पटरियों पर तोड़े ही इसका संचालन 21 फरवरी से किये जाने के लिए रेल्वे बोर्ट ने मंजूरी भी दे दी है तो IACTC तेजस एक्सप्रेस के बाद रेवले को अभी ये दूसरी कॉर्पोरेट ट्रेन मिल गई है इस दूसरी तेजस का संचालन भी पहले कित्रा ही IACTC ही करेगा रेल्वे बोर्ट जल्द ही इस नई कॉर्पोरेट गाड़ी की टाइमिंग और स्टॉपिज को लेकर नोटिफिकेशन भी जारी करतेगा गौतलब है कि देश में पहली कॉर्पोरेट सेक्टर की ट्रेन तेजस लखनव और नई दिल्ली के बीच चार अक्तूबा 2019 को शुरू की गई थी इस नई ट्रेन को वारानसी से लखनों से गुजार कर इंदोर तक चलाया जाएगा और इसे हफते में तीन दिन चलाया जाएगा कॉर्पोरेट ट्रेन की नीती पर चलते हुए रेलवे ने 150 नीजी छेतरों की ट्रेनों को चलाने की योजना बनाई है इस नई कॉर्पोरेट ट्रेन को चलाने के लिए रेल मंत्री प्यूज गोईल ने मद्यपादेश के उच्जैन को वारानसी से जोडने के लिए हफते में तीन दिन कॉर्पोरेट सेक्टर की तेजस ट्रेन चलाने का आदेश जारी कर दिया है जिसके बाद ये ट्रेन 21 फरवरे से चलेगी ट्रेन का संचारन आया से टीसी ही करेगी लेकिन इस ट्रेन में इस बार सिटिंग के जगा सोने वाली पर्थ होगी इस ट्रेन को लखनाव कानपूर और चांसी के रास्ते उज्जैन होका चलाया जाएगा इस ट्रेन से पियम मोदी के संसदिये छेतर वारानशी से सुपरफास्ट ट्रेन के डिमांड को प्राइवेट ट्रेन से पुरा किया जाएगा इस ट्रेन के रूट से वारानशी के साथ ही लखनो की लोगों को भी महाकाल और ओंका रेश्वर के दर्शन करने जाना आसान होगा टेजस जहां अपनी रफ्तार और इंटीरियर की वज़ा से खास है वहीं इसमें मिलने वाले सुईधाएं दूसरी ट्रेनों से अलग है खाना, सेक्योरिटी और बीमा के अलावा इस कारी के लेट होने पर जुर्माने का भी प्रावधान है अभी ट्रेक पा दोईनने वाली दिल्ली लेखना उतिये जास एक्सप्रेस, शतापती एक्सप्रेस ट्रेनों का प्रीमिम वर्जन है इसके कोच एर कंडिशन चेर कार वाले हैं जिनमें आराम दैक सीटे, पोस्टनल रीडिंग लाइट, अटेंडेंट कॉल बटन, LCD एंटरटेन्मेंट स्क्रीन, स्लाइडिंग दरवाजे, आटोमेटिक एंट्रियर एक्जेट द्वार, मॉडूर बायो सचाले जैसी आदुन सबसे पहले अपने मुबायल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं